आज हम लोग बात करेंगे shinja के बारे में और इसके कुछ डिटेल बात करेंगे इसके चार्ट के बारे में कि क्या इसके अपकमिंग सिचुएशंस हो सकते हैं। तो अभी करंट में अगर हम प्राइस को अगर देखते हुए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 1189 पर है, जहाँ पर 7.5% अभी ऊपर की तरफ जा रहा है। सो गाइज एक बहुत अच्छा साइन है आज के डेट के लिए। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है, उसके पीछे रीजन्स है गाइज। आप यहाँ पर देख सकते हैं क्लिफ ने एक जो AMA हुआ था एटीन्थ ऑफ फैब 2022 को, वहाँ पर उन्होंने मेंशन किया था कि वो काम कर रहे हैं एक्सचेंज के साथ में, हो सकता है वो 26 या 1 मार्च में दो में से एक डेट में उसे लिस्ट कर दिया जाएगा। और ये वो एक्सचेंज है जिसे कम्युनिटी यानी कि शिबनोबी की जो कम्युनिटी है उनसे मल्टीपल टाइम्स बोल चुकी थी कि इस एक्सचेंज पे लिस्ट कीजिए। सो मे बी वो क्लिफ जो है उस एक्सचेंज का नाम खुद से अनाउंस नहीं करेंगे, एक्सचेंज खुद अपना नाम अनाउंस करेगी उस पार्टनर यानी कि शिबनोबी के साथ में। सो ये हो सकता है कि Gate.io या तो फिर आ, कोई और हो सकता है, टीयर 1 का ही कोई होगा। तो let's see कि क्या होता है अभी अपकमिंग टाइम में, क्या अनाउंस करते हैं। एंड होल्डर्स के बारे में अगर हम लोग बात कर लेते हैं, तकरीबन 59,401 हो चुके हैं गाइज। तो एक बहुत ही अच्छा साइन है कि आने वाले टाइम में इसकी जो कम्युनिटी है बहुत बड़ी हो रही है। तो चलिए गाइज यहाँ पर चार्ट को हम लोग देखते हैं। आप जिस तरीके से देख सकते हैं कि ये जो चार्ट है किस तरीके से एम फॉर्मेट किया है। मैंने कल का जो सपोर्ट लाइन बताया था वो यहाँ पर था और ये एग्जैक्ट उसी सपोर्ट लाइन पे आकर के रुक गया है। देन अभी क्या है कि हमने इस चीज़ को देखते हुए यहाँ पर देखते हुए आप यहाँ पर देख सकते हैं इसी जगह पे एक सेम सपोर्ट लाइन हमने क्रिएट किया हुआ है, राइट। तो मे बी कि अब ये यहाँ आकर के रुक सकता है। अगर यहाँ पर भी आकर के ये नहीं रुकता है देन जो इस फर्स्ट सपोर्ट लाइन को तोड़ेगा देन ये सेकेंड सपोर्ट लाइन पर आकर के रुक सकता है। सो मे बी ये जो चांसेस है यहाँ तक आएगा। देन आफ्टर जैसे कि ये सारे न्यूज़ निकल के आएंगे ट्वेंटी सिक्स ऑफ फैब ये सब सारी चीज़ों से रिलेटेड एक दो दिन में जैसे कोई बड़ा न्यूज़ निकल के आएगा गाइस, डेफिनेटली ये यहाँ से बाउंस बैक करेगा और ये ऊपर की तरफ ही जाएगा। सो ये एक बहुत अच्छा साइन है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आने वाले टाइम में जैसे ही यहाँ तक आता है आप कोशिश कीजिएगा कि यहाँ पर इस चीज़ को बाय करके देन आफ्टर जैसे ये ऊपर की तरफ जाएगा आप सेल कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ये फर्स्ट रेजिस्टेंस लाइन है, अब मे बी कि इस फर्स्ट रेजिस्टेंस लाइन को आने वाले टाइम में आसानी के साथ में इसे तोड़ देगा। आप भी यहाँ पर देख सकते हैं जो MACD का जो यहाँ पे इंडिकेटर है वो भी थोड़ी देर में आपको सेम इंडिकेट करने वाला है कि आप यहाँ से कैसे आप यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं। तो आपको क्या लगता है गाइस कि जैसे ही कोई बड़े टीयर 1 एक्सचेंज में लिस्ट होता है शिबनोबी या फिर shinja, तो कितने जीरो को तोड़ सकता है यहाँ पर, और साथ ही साथ कितने परसेंट तक का आपको ऊपर जाता हुआ दिखाई पड़ेगा? आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.